आने वाले त्योहार के लिए आज हम बनाएंगे चॉकलेट मिठाई। ये एक मिठाई में आपको चॉकलेट का फ्लेवर भी मिलेगा और मिठाई का फ्लेवर भी मिल जाएगा। कोई भी गेस्ट अगर त्योहार में हमारे घर में आते हैं तो चॉकलेट या मिठाई लाते हैं, हम किसी के घर में जाते हैं तो हम भी चॉकलेट या मिठाई लेके जाते हैं। तो ये जो मिठाई है इसमें चॉकलेट ऐड करेंगे और ट्रेडिशनल फ्लेवर रोज़ फ्लेवर में इसको बनाएंगे, ड्राई फ्रूट्स भी ऐड करेंगे। आप इसको देख सकते हो कितनी अच्छे से बनी हुई है और टेस्ट में भी ये बहुत ही बढ़िया है और झटपट बन के तैयार हो जाता है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। इसमें मैंने 200 ग्राम वाइट चॉकलेट लिया है। वाइट चॉकलेट जो कंपाउंड हमारा आता है नॉर्मली चॉकलेट मेकिंग के लिए हम यूज़ करते हैं। 400 ग्राम जो वाइट चॉकलेट कंपाउंड से मैंने आधा तोड़ के उसको टुकड़ा करके कट करके लिया है। रोज़ फ्लेवर में हम बनाएंगे तो इसलिए मैंने वाइट चॉकलेट लिया है। एक बाउल में हम वाइट चॉकलेट पीसेस को ले लेंगे। अभी हम इसको मेल्ट करेंगे। यहाँ मैंने एक कढ़ाई में पानी को गर्म किया है, उसके बीच में एक स्टैंड रखा है। डबल बॉयलर सिस्टम में चॉकलेट को मेल्ट करेंगे। आप चाहे तो माइक्रोवेव में भी चॉकलेट को मेल्ट कर सकते हो। जैसे कि माइक्रोवेव के अंदर आप 20 सेकेंड के लिए आपको रखना है, फिर निकाल के और एक बार उसको मिलाना है, फिर से 20 सेकेंड के लिए रखना है। दो तीन बार ऐसे करते हुए चॉकलेट को आप मेल्ट कर सकते हो। मैंने स्टैंड के ऊपर चॉकलेट बाउल को रख दिए। इस तरीके से मिलाते जाएंगे स्पैचुला में जब तक चॉकलेट मेल्ट नहीं होता है। कम से कम चार से पाँच मिनट लग जाता है चॉकलेट को मेल्ट होने के लिए। और एक बात की ध्यान रखिएगा, चॉकलेट को जब आप रखें पानी गर्म होना चाहिए। चाहे आप फ्लेम को बंद कर लो, गर्म पानी में स्टैंड के ऊपर चॉकलेट को रखना है। इस तरीके से चॉकलेट को मिलाते जाएंगे। अभी चॉकलेट मेल्ट होना शुरू हो चुका है लेकिन पूरा मेल्ट नहीं हुआ है। तो इसी टाइम इसमें हम डालेंगे कंडेंस्ड मिल्क, क्योंकि हमको चॉकलेट मिठाई बनाना है, चॉकलेट नहीं बनाना है। तो चॉकलेट मिठाई बनाने के लिए आप मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हो, मावा यूज़ कर सकते हो, नहीं तो कंडेंस मिल्क। मैं यहाँ कंडेंस मिल्क तीन टेबल स्पून ले लिया है। 200 ग्राम चॉकलेट के लिए तीन टेबल स्पून कंडेंस मिल्क। फिर से एक बार मिला देंगे। अभी ये जो चॉकलेट है ये लिक्विड नहीं बनेगा, गाढ़ा होके बन के तैयार होगा, क्योंकि कंडेंस मिल्क में पानी का अंश है। जब हम चॉकलेट के साथ उसको मिला लिए तो चॉकलेट गाढ़ा बन जाएगा। बस इस तरीके से मिलाते जाएंगे थोड़ी देर के लिए। चॉकलेट और कंडेंस मिल्क का जो मिक्स है अभी गाढ़ा बन चुका है, आप देख सकते हो। मिठाई में जो जो चीज़ हम यूज़ करते हैं इसमें भी यूज़ करेंगे। तो ड्राई फ्रूट्स में यहाँ डाला है, इसमें काजू नट्स है, बादाम है और पिस्ता है। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हो आप इसमें ऐड कर सकते हो। थोड़ा सा ड्राई रोज पेटल और कलर डाल के इसको मिला लेंगे। सारे इंग्रेडिएंट्स को मैंने मिला दी है।
अभी हम इसमें डालेंगे तीन टेबलस्पून नारियल का बुरादा या डेसिकेटेड कोकोनट। इसमें अगर भी कुछ लिक्विड होगा तो नारियल का बुरादा जो है उसको सोख करके ले जाएगा, तो फिर ये जो मिक्स बैटर है और भी गाढ़ा बनेगा। पिंक कलर जो मैंने डाला था थोड़ा सा ब्राइट दिख रहा है, इसलिए मैं एक दो बूंद और इसमें red gel food colour add किया है। जेल फूड कलर ऐड करने से चॉकलेट का या चॉकलेट मिठाई का कलर बहुत बढ़िया आता है। इसमें बिल्कुल भी वाटर कलर का यूज़ ना करें। अच्छी तरीके से सारे इंग्रेडिएंट्स को मिला देंगे। एक्चुअली इसमें आप जो भी फ्लेवर डालोगे और जो भी कलर डालोगे उसी हिसाब से मिठाई बन के तैयार हो जाएगा। हम लोग रोज़ फ्लेवर में इसको बना रहे हैं, इसलिए मैंने पिंक कलर और उसके साथ ड्राई फ्रूट्स और रोज़ फ्लेवर डाला है और रोज़ का पेटल भी डाला है। ये जो बेकिंग ट्रे में हम चॉकलेट मिठाई को सेट करेंगे, इसलिए उसके अंदर एक बटर पेपर पहले हम डाल देंगे ताकि जो नीचे की साइड में चिपक ना जाए चॉकलेट मिठाई। अच्छी तरीके से इसको सेट कर लेंगे, बस इस तरीके से, जैसे हम बर्फ़ी वगैरह जमाते हैं बस उसी तरीके से। बटर पेपर के ऊपर ड्राई फ्रूट्स हम डालेंगे। सब ड्राई फ्रूट्स को मैंने छोटा साइज में कट करके रखा था, कुछ पिस्ता डाल देंगे। एक्चुअली आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हो आप इसमें वो ऐड कर सकते हो। उसके साथ गुलाब का पंखड़ी मैंने डाल दी है, कुछ बादाम की पीसेस। इसके ऊपर चॉकलेट मिठाई की डो को डालना है और अच्छे से डालना है, धीरे धीरे डालना है, नहीं तो नीचे जो ड्राई फ्रूट्स और गुलाब की पंखड़ी हमने डाल के रखा है वो इधर उधर हो जाएगा, फिर चॉकलेट बनने के बाद अच्छा नहीं दिखेगा। तो साइज करके पैन में हमको डालना है और स्पैचुला में प्रेस करके चारों तरफ फैलाते हुए हम इसको सेट करेंगे। ये जो मिठाई है ट्रेडिशनल फ्लेवर देता है क्योंकि इसमें हमने गुलाब का फ्लेवर डाले हैं और खाने के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है क्योंकि इसमें ऑलरेडी वाइट चॉकलेट है। और 200 ग्राम मैंने चॉकलेट में बनाया है इसको और आप देखना बनने के बाद ये कितनी अच्छे से बहुत सारे पीसेस बन के तैयार होगा। तो मैंने इसको साइज़ कर ली है अभी। साइज़ करने के बाद कुछ देर के लिए इसको छोड़ देंगे पाँच सात मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद ये हल्का सा सेट हो चुका है। तो अभी हम इसमें मार्क लगा देंगे कट करने के लिए। चॉकलेट मिठाई सेट होने के बाद इसको जब हम पीसेस में कट करेंगे हमको आसान होगा, तो इसलिए पहले से मैं यहाँ कट लगा रही हूँ। स्क्वायर साइज में मैं दाग लगा रही हूँ।
दस मिनट बाद चॉकलेट मिठाई को मैं फ्रिज से निकाल के लाई हूँ। अभी ये अच्छे से सेट हो चुका है। तो ये जो नीचे हमने पेपर रखे थे, इसको आधे तक निकाल देंगे हम इस तरीके से। पैन को अभी उल्टा कर लेंगे और जो बटर पेपर हमने डाले थे उसको निकाल देंगे। आप देख सकते हो कितनी अच्छा ये दिख रहा है, क्योंकि नीचे जो गुलाब की पंखड़ियाँ और ड्राई फ्रूट्स हमने ऐड किए थे वो साइज होके रहा है। बहुत ही बढ़िया दिख रहा है हमारा चॉकलेट मिठाई और अच्छे से सेट भी हो चुका है। तो अभी हम इसको उल्टा कर देंगे और जहाँ जहाँ हमने दाग लगाए थे उधर से कट कर लेंगे। आपको जिस भी शेप में कट करना हो पहले से इसके ऊपर अगर हम दाग लगा के रख लेते हैं तो आसानी से इसको कट कर सकते हैं, क्योंकि सेट होने के बाद इसमें चॉकलेट ज़्यादा है, ये स्ट्रांग हो जाता है। फ्रिज में हम रख के निकाले इसको तो बस इसी तरीके से हाथों में थोड़ा सा प्रेस करते हुए इसको कट कर लेंगे। आप देख सकते हो कितने अच्छे से हमारा चॉकलेट मिठाई जो सेट हो गया है। एक प्लेट में हम मिठाई को लेके अरेंज कर लेंगे। 200 ग्राम चॉकलेट और उसके साथ कंडेंस मिल्क थोड़ा सा मिला के हमने इतने सारे चॉकलेट मिठाई तैयार कर दी है। और इसको आप छोटे पीसेस में अगर कट करते हो तो ये और भी ज़्यादा बन सकता है, नहीं तो पतला लेयर में भी आप इसको सेट करने के लिए रख सकते हो। Raksha Bandhan हो, दिवाली हो या दशहरा हो, कोई भी ओकेजन में आप इसको बना सकते हो। रेसिपी के बारे में आपके अनुभव को कमेंट सेक्शन में शेयर करें। इस तरीके की बहुत सारी नई रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और राइट साइड में जो बेल आइकन है उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें।